आज हम लोग halo alkane and halo arenes में कन्वर्जन को देखेंगे, जो कि board एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो देखिए, सबसे पहले हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, ये हमारा NCERT का जो एक्सरसाइज है, उस एक्सरसाइज का जो 10.19 का फर्स्ट क्वेश्चन है। और इसमें देखिए, ये आपको बोला गया है कि आपको कन्वर्ट करना है प्रोपीन को किसमें, propan-1-ol में कन्वर्ट करना है। देखिए यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिए कि कभी-कभी हमसे यहाँ पे गलती क्या होता है कि हम यहाँ पे जो प्रोपेन लिख रहे हैं उसमें कुछ लोग ऐसे लिख देते हैं प्रोपेन वन और ये ऑल, जो कि सही नहीं है, ये गलत है। ठीक है, सही क्या है, देखिए सही जो है वो हमारा ये क्वेश्चंस में लिखा गया है। यहाँ पे जो ई टर्म है, यहाँ पे जो ई वर्ड है, ये यहाँ पे नहीं आता है। इसका रूल हम लोग नोमेनक्लेचर में सीखे थे और नोमेनक्लेचर में हमने ये सीखा था कि अगर कहीं भी आपका ए एन ई ऐड होना है, ठीक है, और इसके बाद अगर कोई भी सेकेंडरी सफिक्स है, अगर वो वॉवेल के साथ आता है, मतलब यहाँ पे देखिए हमें सेकेंडरी सफिक्स जो है वो ओ एल है जिसमें ओ वॉवेल है, तो इस ई को यहाँ से क्या होना पड़ेगा, हटना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पे आपका ई ना होके यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा प्रोपेन, और यहाँ से ई को आपको हटाना पड़ेगा क्योंकि आने वाला क्या है, वॉवेल है, और इसलिए हम लोग यहाँ पे ई को हटा के यहाँ पे ओ एल ऐड करते हैं। तो ये छोटी-छोटी जो गलतियां हैं वो हमें सुधारना है। नोमेनक्लेचर में कब आपका ई आएगा और कब नहीं आएगा, इसका सीधा-सीधा रूल है कि अगर इस ई के बाद ये प्राइमरी सफिक्स है, अगर सेकेंडरी सफिक्स में अगर वॉवेल आता है तो इस ई को हटना पड़ेगा। अगर सेकेंडरी सफिक्स में कॉन्सोनेंट आता है तो इस वॉवेल को रुकना पड़ेगा। ठीक है, तो इस चीज को जहां जहां एग्जाम्पल होगा मैं आपको वहां पे समझाऊंगा। ठीक है, तो चलिए इसको हम लोग, अ, यहाँ पे खत्म करते हैं। अब हम मेन मुद्दे पे आते हैं कि आखिर हम कैसे जो प्रोपीन है, इस प्रोपीन को हम चेंज कर सकते हैं PROPENE-1-OL में। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले हमें फॉर्मूला लिखना चाहिए। देखिए तो फॉर्मूला अगर आपको आता है, स्ट्रक्चर लिख दीजिए, सी एच, यहाँ पे आपका सी एच थ्री हो गया, ये हो गया सी एच, और यहाँ पे ई एन ई लगा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड आएगा। अच्छा देखिए यहाँ पे ये हमारा हो गया क्या, this is propene. अब देखिए इस प्रोपीन को हमको किसमें चेंज करना है, इस प्रोपीन को हमें कन्वर्ट करना है किसमें, तो PROPENE-1-OL, यहाँ पे सी एच थ्री है, आपका सी एच टू है, फिर आपके पास यहाँ पे क्या है, सी एच टू है, और लास्ट में हमारे पास ओ एच है। अगर आप नोमेनक्लेचर का रूल जानते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं, इसको बोलेंगे वन, इसको बोलेंगे टू, इसको बोलेंगे three. Actually O H group किस कार्बन से अटैच है, फर्स्ट कार्बन से अटैच है, इसलिए हम इसको लिखेंगे प्रोपेन, ठीक है, और एन का ई हटेगा और फर्स्ट पोजीशन पे हमारे पास क्या है, अल्कोहल है। तो अल्कोहल के लिए जो सेकेंडरी सफिक्स लगाते हैं वो हम लोग क्या लगाते हैं, ऑल लगाते हैं। या इसी को अगर हम लिखना चाहें तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं वन प्रोपेन ऑल, ठीक है। तो आपको जो अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे लिखिए। अब देखिए हम यहाँ पे स्ट्रेटजी बनाते हैं कि आखिर यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड है और इधर डबल बॉन्ड हमारा हट रहा है और साथ ही साथ OH ग्रुप जुड़ रहा है, ठीक है जी। तो आपको करना क्या है, और एक चीज और ध्यान देना है कि यहाँ पे कितने कार्बन है, वन कार्बन है, टू कार्बन है, और हमारे पास कितने कार्बन है, थ्री कार्बन है, और यहाँ भी हमारे पास कितने कार्बन है, थ्री कार्बन है। यानी यहाँ पे हमें नंबर ऑफ कार्बन को कांस्टेंट रखना है। तो देखिए जब इस तरह का कोई भी केस हो तो हमें क्या करना होता है कि हमें स्ट्रेटजी में अगर देखें तो हमें इस डबल बॉन्ड को किसमें बदलना है, सिंगल बॉन्ड में पहले बदलना है, ठीक है। तो देखिए डबल बॉन्ड को अगर सिंगल बॉन्ड में बदलना है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो हमारा प्रोपीन है उसका हम एच एक्स से रिएक्शन करते हैं और एच एक्स में हम लोग यहाँ पे एच बी आर लेते हैं। अब देखिए एच बी आर से दो तरीके से आप रिएक्शन यहाँ पे करा सकते हैं।
एक तो आप मार्कोनिकप्स रूल से करा सकते हैं और एक आप एंटी मार्कोनिकप्स रूल से करा सकते हैं। देखिए हम एंटी मार्कोनिकप्स रूल, ठीक है, लिख रहे हैं, जो कि पेरोक्साइड के प्रेजेंस में होता है। किसके प्रेजेंस में होता है? परऑक्साइड के प्रेजेंस में होता है। और दूसरा जो केस है वो है मार्कोनिकप्स रूल, और मार्कोनिकप्स रूल में हम लोग एम आर यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ। अब देखिए सिंपल बातें क्या है मार्कोनिकप्स रूल और एंटी मार्कोनिकप्स रूल में। अगर आप एच बी आर को ऐड कर रहे हैं तो एच पे प्लस है और बी आर के ऊपर माइनस है। तो देखिए एच बी आर जब आप मार्कोनिकप्स रूल से ऐड करेंगे तो आपको यहाँ पे देखना है कि जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है वहाँ पे हाइड्रोजन अटैच होगा और जहाँ पे हाइड्रोजन कम है वहाँ पे बी आर अटैच होगा। यानी जो प्लस वाला पार्ट है वो वहाँ अटैच होगा जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है, और नेगेटिव वाला पार्ट वहाँ पे अटैच होगा जहाँ पे हाइड्रोजन कम है। तो अगर मैं इसके अकॉर्डिंग बनाऊं तो हमारे पास ये केस बनेगा C H three C H, और यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया बी आर, और यहाँ पे हमारे पास आ गया सी एच थ्री, ठीक है। तो एक एक केस बन गया। दूसरा केस एंटी मार्कोनिकप्स रूल में जस्ट अपोजिट हो जाता है, जहाँ पे, ठीक है, जहाँ पे हाइड्रोजन कम है वहाँ पे आपको क्या करना है, नेगेटिव वाले पार्ट को यहाँ पे अटैच करना है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन कम है, ठीक है, तो यहाँ पे अब हमें जहाँ पे कम होगा वहाँ पे हाइड्रोजन अटैच करना है और जहाँ पे ज़्यादा होगा वहाँ पे हमें हैलोजन अटैच करना है। तो देखिए यहाँ पे अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं, C H three C H two, ठीक है जी, और हमारे पास क्या है सी एच टू, और देखिए हमारे पास क्या है बी आर अटैच हो गया। यानी अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे एक तो टू डिग्री हैलोजन बना, अल्काइल हैलाइड बना, और एक वन डिग्री अल्काइल हैलाइड बना। अगर आप कोई भी ऐसा रिएजेंट अब लगा के अगर आप यहाँ पे ओ लगाना चाह रहे हैं तो हमारा किसके जैसा बनेगा, हमारा जो प्रोडक्ट बनेगा जो हमें दे दे रहा है वो दे रहा है कि प्रोपेन वन ऑल की तरह बनेगा। जबकि इसमें अगर आप लगाइएगा तो इसके जगह पे अगर हम ओ एच अटैच करेंगे तो यहाँ पे ये टू ऑल आ जाएगा। तो इस वाले स्टेप को हमको फॉलो नहीं करना है, हमको किसको फॉलो करना है, हमको इस वाले स्टेप को फॉलो करना है। तो हम यहाँ पे अब एक नया रिएक्शंस लिख रहे हैं और वो रिएक्शन लिख रहे हैं के ओ एच, और ये के ओ एच कैसा लिख रहे हैं, यहाँ पे हम लोग एक्वस लिख रहे हैं, यहाँ पे वाटर ले रहे हैं। तो के ओ एच में क्या होगा, कि यहाँ से यहाँ पे ये K plus में आएगा और OH माइनस में आएगा, तो OH जो माइनस वाला है वो इसके ऊपर अटैक करेगा इस कार्बन के ऊपर और इसको बाहर निकाल देगा और इस तरीके से आपका ये प्रोडक्ट बन जाएगा। यानी अगर आप यहाँ पे इसको वन स्टेप में लिखना चाहते हैं तो अब कैसे लिख सकते हैं, इस चीज़ को मैं आपको यहाँ पे डिस्कस कर देता हूँ। तो बहुत आसान तरीका है, इससे आप बहुत आसानी से क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक है, इजी वे में एक्सप्लेन कर रहे हैं। सबसे पहले आपने लिया सी एच थ्री, आपने लिया सी एच और आपने लिया double bond C H two. तो इसको सबसे पहले आप हेलो एल्केन में बदल दीजिए। तो देखिए अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट हमें वन डिग्री अल्कोहल बनाना है, तो वन डिग्री अल्कोहल बनाने के लिए हमें वन डिग्री एल्काइल हैलाइड का फॉर्मेशन करना पड़ेगा। तो वन डिग्री एल्काइल हैलाइड का फॉर्मेशन करने के लिए अनसिमेट्रिकल एल्कीन में हमें एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल लगाना पड़ेगा और यहाँ पे हम लोग लगाएंगे पेरोक्साइड, ठीक है। तो पेरोक्साइड के केस में ये आपको बदल जाएगा C H three, anti Markovnikov's rule लगा लीजिए, ये हो जाएगा सी एच टू और ये आपका हो गया सी एच टू और ये आपका क्या हो गया बी आर. अब आपको क्या करना है, अब हमें यहाँ पे क्या लेना है, देखिए एक्वस के ओ एच लेना है, एक कंसंट्रेटेड लिया जाता है और एक एक्वस लिया जाता है। याद रखिएगा एक्वस में सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है जबकि कंसंट्रेटेड में एलिमिनेशन रिएक्शन होता है। मैं वो भी आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो यहाँ से क्या होगा कि यहाँ से आपका ये के बी आर आपका क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा और यहाँ पे आपका बन जाएगा C H three C H two C H two और लास्ट में हमारे पास इसमें क्या अटैच हो जाएगा, ओ एच अटैच हो जाएगा। तो देखिए बहुत आसानी से ये हमारा क्या है, this is prop one ene बोल सकते हैं या प्रोपीन बोल सकते हैं, ठीक है। और ये आपका क्या हो गया, this is bromo propane, ठीक है जी, this is bromo propane, propane, ठीक है, प्रोपेन। और यहाँ पे हमारा बन गया प्रोपेन ऑल, प्रोपेन, ठीक है, प्रोपेन वन ऑल, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे बहुत आसानी से क्या किए कि प्रोपीन को प्रोपेनॉल में चेंज किया। अच्छा देखिए, अगर आप यहाँ पे एक चीज और देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पे क्या करेंगे कि अगर आप यहाँ पे अल्कोहलिक के ओ एच ले लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे आप कैसा के ओ एच लीजिएगा, यहाँ पे अगर आप अल्कोहलिक के ओ एच ले लीजिएगा, याद रखिएगा दो के ओ एच की बात करते हैं, एक्वस के ओ एच और अल्कोहलिक के ओ एच।
तो फिर से ये आपको क्या बन जाएगा, एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाएगा, C H three C H double bond आपका हो जाएगा सी एच टू, क्योंकि यहाँ से बाहर फिर निकल जाएगा क्या, एच बी आर. तो फिर आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ये एलिमिनेशन रिएक्शन हो गया और यहाँ पे ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो गया। तो अभी हमने कंप्लीट किया कि कैसे हम प्रोपीन से propan-1-ol बनाएंगे और ये हमारा NCERT exercise का 10.19 का फर्स्ट क्वेश्चन है और ये बोर्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है।